नमस्कार, ये आकाशवाणी का ईटानगर केंद्र है। आप सभी का स्वागत है आज के विशेष कार्यक्रम में, जो कि आधारित है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 2024। और हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे स्टूडियो में आज मौजूद हैं डॉक्टर पीजे शर्मा, वरिष्ठ सलाहकार directorate of health services Naharlagun में। सर, आपका बेहद स्वागत आज के कार्यक्रम में।
दीदी, आपको भी बहुत स्वागत।
जी सर, आज है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 2024।
जी।
पॉपुलेशन क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, इस तरह का डे दिवस क्यों मनाया जाता है, इसका ऑब्जेक्टिव उद्देश्य क्या होता है सर?
जी। पॉपुलेशन ऊपर वाला ने जैसे सोच के जन्म दिया है, चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो या अदर एनिमल्स हो, तो उन लोगों के लिए रोटी, कपड़ा, मकान का भी व्यवस्था एक सुनिश्चित रूप से किया गया था। अब कोई एक पॉपुलेशन का साइज सडनली बढ़ जाए या ग्रेजुअली बढ़ जाए, उसका साथ तालमेल मिला के हमारा प्रकृति में अवेलेबल जो नेचुरल फूड्स है, अदर रिसोर्सेज है, पानी है, तो ये सब चीज़ तालमेल बैठा के हमारा ज़रूरत का मुताबिक है क्या नहीं है परिमाण के हिसाब से। अगर हमारा पॉपुलेशन सडनली बढ़ना शुरू हो जाता है तो हमारा रिसोर्स में भी क्राइसिस होता है। देखिए, अप्रोक्सीमेटली वर्ल्ड का 18%, अप्रोक्सीमेटली बोल रहा हूँ, 18% पॉपुलेशन इंडिया में है, लेकिन इंडिया का जो भूभाग है, सरफेस एरिया जो है, वो सारा वर्ल्ड का कंपैरिजन में बहुत कम है। और उनमें से भी आप देखिए कहाँ पे हमारा जनवसति बस सकते हैं, जैसे कि जहाँ पे रेगिस्तान है वहाँ पे तो बहुत मुश्किल है, जहाँ पे सागर का बहुत ट्रबल होता है, टोर्नेडो होता है, वो सब एरिया में भी ज़्यादा नहीं रह सकता है।
हम्म।
फिर चलिए आप हिमालय के आसपास में, तो उसमें आम आदमी आराम से जीना बहुत ही डिफ़िकल्ट है, या तो वो सब जगह में डेवलपमेंट को बरकरार बना के रखना मुश्किल है।
हम्म।
हॉस्पिटल बोले, एजुकेशन का सिस्टम बोले, वो सब बना के रखना बहुत ही डिफ़िकल्ट है। तो कुल मिला के रहने के लायक का जो एरिया होता है और जहाँ पे हम लोग खेती बाड़ी करके रह सकता है, वैसा जगह में एक लिमिटेड पॉपुलेशन ही आराम से जी सकता है अगर देखा जाए तो। लेकिन अगर जैसे हमने बोला कि 18% पॉपुलेशन इंडिया का इंडिया में ही रहता है, लेकिन उसका जो भूभाग है बहुत छोटा है, तो ये सारा वर्ल्ड का 18% पॉपुलेशन को हम कैसे खिलाएंगे? ऊपर से अगर ये पॉपुलेशन बढ़ते रहें तो एक्सप्लोजन जैसा हो जाता है, क्योंकि हमारा एरिया लिमिटेड है, वो तो नहीं बढ़ रहा है। तो उसका साथ में ऑटोमेटिकली कुछ प्रॉब्लम को हम लोग जन्म दे देते हैं कि अगर इतना ज़्यादा पॉपुलेशन होगा तो इसका ठीक खाने पीने को मिलेगा नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, ज़्यादा पॉपुलेशन होगा तो खींचातानी होगा। सिमिलरली एजुकेशन हम ठीक प्रकार से दे पाएंगे क्या नहीं पाएंगे, मैक्सिमम आदमी अनएडुकेटेड रहेंगे तो उससे हम क्या काम कराएँगे आगे समाज का भलाई के लिए। तो इस तरीके से जो मैं दो ही क्षेत्र में इसका एम्फेसिस किया, एक हो गया आपका हेल्थ सेक्टर, जहाँ पे अभी हम हॉस्पिटल का बात कर रहा था कि हॉस्पिटल में इतना बेड्स है ही नहीं, इतना डॉक्टर्स है ही नहीं, इतना नर्स नहीं है कि सब सीज़न में ज़्यादा आदमी बीमार पड़ेगा तो हम कहाँ रखेंगे। जैसे कि आप लोग कोविड का समय में भी एक्सपीरियंस किया है कि जगह कितना था रखने के लिए, या तो वहाँ पे हमारा सारा रिसोर्सेज अवेलेबल है या नहीं है। तो मेनली अगर हम फोकस करते हैं कि हेल्थ और एजुकेशन में भी, तो ये हम लोग को समझ में आता है कि एक तालमेल नहीं रहने से बहुत डिफ़िकल्ट है पॉपुलेशन को एक क्वालिटी का साथ में जीने के लिए।
हम्म हम्म।
तो मेनली इसका ही प्रॉब्लम को बार बार सेंसिटाइज करने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए कि ठीक है, आप लोग जो रेट में अभी बढ़ रहे हो पॉपुलेशन, उसमें इतना ध्यान रखो कि आपका रिसोर्स का ज़्यादा क्राइसिस ना हो जाए, आगे में हमारा जीवन जीने का लायक ना रहे, क्राइम्स ज़्यादा ना बढ़े, क्योंकि रिसोर्स का क्राइसिस होते रहेंगे। इसके लिए क्या क्या करना है, आप उसके लिए अवेयर बन जाओ। ये चीज़ को ही बार बार सेंसिटाइज करने के लिए हर साल में हम लोग 11 जुलाई में इसको मनाते हैं।
अच्छा। अ, सर डॉक्टर के सी जकारिया जी जो हैं उन्हें father of world population day कहा जाता है।
जी जी जी, आप सही बोला है।
अ, ऐसा क्यों है और हमारे श्रोताओं को बताएँ कि इस बारे में इतने लोगों को शायद पता नहीं होता है कि एक father of world population day भी है, तो इन, उनके बारे में कुछ बताइए।
जी जी जी, आप जो जकारिया सर का बात किया है, doctor Zakaria actually World Bank में एक एक्सपर्ट था जो मेनली पॉपुलेशन साइंस का ऊपर में दखल रखने वाला एक विद्वान था, आ, बहुत बड़ा विद्वान है।
जी जी।
उसने देखा था कि करीब करीब जुलाई 11 1987 में आ, सारा वर्ल्ड में अप्रोक्सीमेटली 5 बिलियन पॉपुलेशन को टच किया था। ये एक रेफरेंस का हिसाब से हम लोग इसको बार बार रेफर करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और तब उन्होंने ये बात को छेड़ा कि हमें ये पॉपुलेशन को किस तरीके से किस दिशा में लेके जाना है और इसको अगर कोई सॉल्यूशन लाना है तो क्या करना है, क्योंकि he was a demographer. Demography में पॉपुलेशन का साइंस का डिटेल्स स्टडी होता है, इस स्पेसिफिक डिजीज़ क्या होता है, ये स्पेसिफिक फर्टिलिटी रेट क्या होता है, मतलब mortality rate, total fertility rate, मतलब ये एक बहुत बड़ा साइंस है। तो उसका वो बहुत बड़ा विद्वान थे। तो उन्होंने ये सब चीज़ को थोड़ा डिटेल्स में देख के काम करने के लिए एडवाइस किया था। उसका एडवाइस के मुताबिक 1989 में से यूएन बॉडी ने इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए शुरू किया है। वो जो डेट सजेस्ट किया था 11 जुलाई 87 में, वही 11 जुलाई को ही रखा गया है। तो उस हिसाब से ये काम चलते रहा है। आ, इसमें मैं लेकिन एक और भी चीज़ बोलना चाहूँगा, जो कॉन्सेप्ट ऑफ पॉपुलेशन एजुकेशन जो है ना, उसको प्रोफेसर एस आर वायलेंटली ही मेनली लागू किया था।
जी। अच्छा।
तो शुरुआत में जो लोग ये सब काम शुरू करते हैं उन लोगों को काफ़ी मतलब ऑब्स्टिकल झेलना पड़ता है।
हम्म हम्म।
तो इसलिए हम लोग आज ये फील करता है कि उन लोगों का वजह से हम लोग आज ये चीज़ थोड़ा आसानी से काम करने के लिए लायक बना है।
हम्म हम्म हम्म। जैसे कि सर हमारा देश जो है भारत दूसरे नंबर पर आता है, जनसंख्या सबसे बड़ी है।
जी। हम्म।
ऐसे में जितना जनसंख्या बढ़ती है उतनी ही जैसे कि आपने पहले बताया रिसोर्सेज की आवश्यकता होती है, रहने की जगह, खाने की जगह, जी जी, शिक्षा की ज़रूरत, अस्पताल जो भी हेल्थ सर्विसेज, सब रिसोर्सेज की बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने लगती है।
शिक्षण, हॉस्पिटल। हम्म।
तो ऐसे में क्या क्या समस्याएँ, अगर समस्याएँ ना कहें, क्या क्या बातें आगे निकल कर आती हैं जो लोगों को मुश्किलों में डाल देती है, और क्या वो पॉजिटिव चीज़ें हैं जो पॉपुलेशन ज़्यादा होने से या फिर पॉपुलेशन के बढ़ने से पॉजिटिव इम्पैक्ट सोसाइटी कहे, कम्युनिटी में कहे, उसका इम्पैक्ट पड़ता है?
हम्म, एक तो ये है कि कोई कंट्री में यंगेस्ट पॉपुलेशन ज़्यादा है तो उसका प्रोडक्टिविटी हम लोग हाई अंदाज कर सकते हैं, अगर उसको सही दिशा में शिक्षा, प्रशिक्षण ये सब मिला है। और जिस कंट्री में सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट पॉपुलेशन रहेगा उसमें तो काफ़ी बर्डन ही रहेगा, क्योंकि पॉपुलेशन तो है, उसको भी ह्यूमन राइट का हिसाब से देखेंगे तो उसको खाना पीना स्वास्थ्य सारे चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा, एजेड है तो उसको पेंशन देना पड़ेगा, एवरीथिंग है। तो अगर ऐसा वाला पॉपुलेशन का साथ में हमको आगे बढ़ना है तो प्रीफर करेंगे कि कौन सा कंट्री में यंगेस्ट पॉपुलेशन ज़्यादा है इस समय में, तो वही एक बहुत बड़ा अच्छा वाला प्लस पॉइंट होता है। और नेगेटिव पॉइंट में जैसे थोड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस का चीज़ में या तो आ, काम करने के लायक आदमी कहाँ कितना है, देश का नाम लेना हम नहीं चाह रहे, लेकिन ऐसा देश भी है जहाँ पे आदमी रिटायर्ड हो गया सेवेंटी सेवेंटी फाइव इतना उम्र में भी उसको रिटायरमेंट का बाद में भी आर्मी में उन लोगों को काम में फिर रखा जाता है। आप अभी सोच के देखिए, ये अस्सी की आसपास का उम्र का आदमी ये बैटल फील्ड में हो या बॉर्डर में क्या काम करेंगे। लेकिन हमारा इंडिया उस हिसाब से बहुत काफ़ी आगे बढ़ा हुआ है, क्योंकि हम लोग का यंग पॉपुलेशन कंपेरेटिवली ज़्यादा है।
हम्म हम्म।
तो जो देश का वैसा हालत है उन लोगों का मतलब टेरिबल सिचुएशन भी है।
हम्म
लेकिन एक बात ये है, उम्र का साथ साथ में जितना नॉलेज है, पूरा नॉलेज का भंडार है, तो उन लोगों का एक्सपेक्ट करते हैं हम लोग कि आईक्यू बहुत ज़्यादा है, वो मैनेज कर सकते हैं चीज़ को।
हम्म।
तो है तो दोनों चीज़ में अच्छा बुरा दोनों ही चीज़ है। इसमें एक चीज़ बोलना चाहूँगा, पॉपुलेशन का लिए हम लोग टोटल फर्टिलिटी रेट का बात करते हैं, उसको शॉर्ट में हम लोग टीएफआर बोलते रहेंगे। जिस समय में ये सब कॉन्सेप्ट थोड़ा पॉपुलर होना शुरू हो गया, हमारा इंडिया में एक स्लोगन बीच में आया था, आजकल इतना नहीं सुन रहा है, कि हम दो हमारे दो, मतलब एक पेरेंट्स है उसका बाल बच्चा दो में ही सीमित रखे। तो उसका साइंटिफिक जो कैलकुलेशन का साथ में तालमेल था वो है T F R two point one, मतलब एक कपल में दो आदमी है, जेंट्स एंड लेडीज़, लेकिन उसका ही रिप्लेसमेंट लेवल में जाएंगे तो एक लड़का है या एक लड़की है, या दो लड़का है या दो लड़की है।
हम्म।
तो पेरेंट्स का देहांत हो गया तो बाकी ये दो सिबलिंग रहते हैं, तो पॉपुलेशन मतलब एक बैलेंस में रहता है, इसलिए इसको हम लोग रिप्लेसमेंट लेवल बोलते हैं। अभी क्या हुआ है, इतना ज़्यादा कोई कोई जगह में अवेयरनेस का वजह से कहीं कहीं तो पॉपुलेशन इंडिया का कोई कोई मतलब पंथा को निभाने वाला लोग का पॉपुलेशन का जो ये जन्म देने वाला रेट था वो बहुत कम हो गया है।
जी।
तो ये एक अच्छा बात हुआ है कि हम लोग कम से कम टीएफआर का आसपास में ही जैसे तैसे हम लोग रुका हुआ है। तो ये तो बहुत एक कामयाबी का चीज़ ऐसा है। तो उस हिसाब से देखें तो हम लोग क्वालिटी कुछ सर्विस दे सकते हैं आदमी के लिए, प्लान थोड़ा ठीक ठाक से कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन कोई कोई जगह ऐसा भी है जहाँ में आपका बॉय का जन्म हो बोल के भागते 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 कभी उस फैमिली में बहुत सारे फीमेल्स का जन्म होता है। तो फीमेल्स का जन्म ऐसे जो आदमी का ग्रीड है कि हमारा एक मेल बॉय का पास, उसके लिए हो सकता है कि एक तो है प्रॉब्लम ऐसा कि जो फीमेल जन्म दिया उसको तो मार नहीं सकते। अब फीमेल जन्म दिया तो एक फीमेल तो बहुत सारे बच्चों को आगे भी जन्म देगा, तो पॉपुलेशन तो ऑटोमेटिक बढ़ेगा ही बढ़ेगा, क्योंकि उसका भी हक है, उसका भी राइट है, किसी को भी हम लोग मार नहीं सकते।
हम्म
अब इस संदर्भ में ऐसा हो गया कि अगर बॉय का चक्कर में हम लोग नहीं जाके कि हमारा जो जन्म हुआ है रिप्लेसमेंट लेवल में दो बच्चा, उसका बाद में भी अगर हमारा कोई आशा है, क्यों ना हम अपना सोसाइटी का ही जो डिप्राइव्ड पॉपुलेशन में जन्म लिया हुआ कोई बच्चा है, चाहे लड़का हो लड़की हो, उसको क्यों ना हम लोग एडॉप्ट करें, तब और एक सोल्यूशन हाथों हाथ मिल जाता है और उसको हमको शिक्षा देने का कैपेसिटी है तो हमारा पास में एक अच्छा ह्यूमन रिसोर्स वहाँ पे जन्म होगा।
हम्म
साथों साथ टी एफ आर का भी जो फर्टिलिटी रेट का जो प्रॉब्लम था वो भी एक कंट्रोल में आ जाएगा।
हम्म
तो इस तरीके से हम लोग कुछ सोच सकते हैं। और ये जो फीमेल जन्म देने का बात कर रहा था कि बार बार होता है, उसको हम नेट रिप्रोडक्टिव रेट बोलते हैं, एन आर आर आर। तो ये चीज़ पे थोड़ा ध्यान रखना है।
हम्म।
जस्ट जानकारी के लिए एक छोटा सा हम चीज़ बोल देते हैं कॉमन अंडरस्टैंडिंग के लिए।
जी। जी जी।
ये पॉपुलेशन का जो खेल कभी ऊपर कभी नीचे कभी ऊपर कभी नीचे ऐसा होता है। एक तो है कि बर्थ रेट, दूसरा है कि डेथ रेट, मतलब कितना मृत्यु दर क्या हो रहा है, तो उसमें प्लस माइनस होते रहता है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
देन और एक चीज़ होता है कि माइग्रेशन, अगर माइग्रेटेड हाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है तो देखिए हमारा अरुणाचल में भी जो एडुकेटेड बच्चे लोग हैं वो एक अच्छा खास पोर्शन बाहर में जाके वो लोग रिटर्न नहीं करना चाहते आजकल।
हम्म माइग्रेशन।
माँ बाप यहाँ पे ही है, या तो माँ बाप को लेके जाना चाहते हैं तो माँ बाप भी वहाँ पे जो आर्टिफिशियल एक लाइफस्टाइल में बच्चे लोग सेट हो चुका है ऑलरेडी, वहाँ पे भी उसका मन नहीं लगता है।
हम्म। हम्म।
तो ये होता है कि बाहर में हमारा क्वालिटी वाला ब्रेन निकल जाता है बहुत। ये सब चीज़ देख के आगे थोड़ा ध्यान रखना बहुत ज़रूरत हो जाता है। और देखिए जहाँ पे ये बच्चे लोग बैठ गया, रिटर्न नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर वहाँ का जो जियोग्राफी है तो वो जियोग्राफी भी तो फिक्स्ड ही है, इतना सरफेस एरिया ही है, तो वहाँ का भी रिसोर्सेज लिमिटेड है, पानी, हवा, क्वालिटी वाला एयर, मतलब आजकल तो प्रदूषण का बात है, इसलिए हम बोला कि क्वालिटी एयर।
जी। हम्म।
तो ऐसे देखे कि थोड़ा छोटा मोटा जगह में मतलब सिटी में जो अनप्लान्ड तरीके से अर्बनाइजेशन ज़्यादा बढ़ते रहे, हमारा ही अरुणाचल का ईटानगर का भी बात करें, आगे का जो पॉपुलेशन जितना था, अभी जितना सारे बिल्डिंग्स हुआ है, वो किस तरीके से हुआ है, वो सही प्लानिंग का मुताबिक अगर हुआ है तो मतलब सौ साल का जैसा कम से कम सोच के अगर नहीं बनाया है तो इमीडिएटली तोड़ फोड़ बार बार करना पड़ेगा, या तो कुछ मैन मेड या तो हम सोच नहीं पाया बोल के बहुत सारे गलती को इनवाइट कर लिया नहीं जान के मतलब। तो उसी का मुताबिक अभी देखिए जो हमारा ड्रेनेज सिस्टम में प्रॉब्लम है उसको लेके अभी जो थोड़ा बहुत बारिश होने से भी या तो फ्लैश फ्लड होने से तो अलग ही बात है, तो उसमें भी जो आप अभी आर्टिफिशियल फ्लड का बार बार रिपीटेडली हम लोग दो चार साल से देख ही रहा है, तो ये सब मतलब लगता है कि हम लोग खुद ही इनवाइट किया हुआ जैसा है।
जी।
ये हो गया हिली वाला प्रॉब्लम, हिली वाला स्टेट का ना थोड़ा बहुत कि एक छोटा सिटी में हम लोग देखा है।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
लेकिन इसका एक अलग वाला हिस्सा देखिए, जो ये पानी नीचे जो लो लैंड एरिया में जाएगा तो सब एरिया में भी जहाँ पे रिवर रिवर है या तो कोई भी प्लेन एरिया का जहाँ पे रिवर है, हिली हिली रिवर का बात नहीं कर रहे हैं हम, जहाँ पे लो लैंड वाला पास में रिवर का पास रहने वाला जो जनवसती है वो लोग मेनली खेत का ऊपर काम करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। जी। डिपेंड होता है ना।
तो या तो मछली भी कुछ उसमें निकाल लेते हैं, सप्लाई होते हैं वहाँ से, तो उन लोगों का वजह से हम लोग को खाना थोड़ा बहुत सस्ते में मिलता है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
अगर ये खाना नहीं मिलना होगा तो पैकेज फूड का अंदर में मतलब टिन में जो फिश आ रहा है उसको लेना है, मतलब आर्टिफिशियल चीज़ भी ले रहा हूँ जहाँ पे प्रिजर्वेटिव है जो हेल्थ के लिए इतना कोई फ़ायदेमंद चीज़ है ही नहीं, ऊपर से जो दाम में हमको फ्रेश चीज़ मिल रहा था वो नहीं मिलेगा अगर वो बंद कर दे। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ है, वो तो बंद नहीं करता क्योंकि जीने के लिए उसको भी एक जीविका चाहिए तो वो बंद नहीं करेगा, वो सेल करना चाहेंगे।
हम्म।
प्रॉब्लम कहाँ में हुआ है अभी, इतना अगर क्लाइमेट में जो चेंज हुआ है, हम लोग का बिहेवियर में जो सुधार आना चाहिए था उसको हम सुधार नहीं पाए हैं, जिसके वजह से अभी क्लाइमेट में जो परिवर्तन आया हुआ है उसमें रिवर में क्या होता है, फ्लड तो होता है ठीक है, लेकिन फ्लड का साथ साथ जो लैंड का इरोशन हो जाता है, तो जियोग्राफी तो मेरा और भी स्क्वीज्ड हो गया और कम हो गया, छोटा हो गया।
और छोटा हो गया। जी।
तो मेरा खेत गए दस बीस साल आगे अगर हम एक बड़ा एरिया में अगर खेत करता था उसका उत्पादन जितना होता था, आज तो इतना लैंड है ही नहीं, तो उसमें हमको खेत करना है, उत्पादन जो होगा क्योंकि वो तो ट्वेल्व मंथ ही है एक साल में, उसमें भी सुइटेबल एनवायरनमेंट कब मिलता है नहीं मिलता है, उसके हिसाब से जो आ, खेत बाड़ी होगा या मछली मिलेगा उसको तो कम सप्लाई करना पड़ेगा।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
सप्लाई अगर कम होगा तो डेफिनेटली दाम बढ़ेगा, दाम बढ़ेगा मतलब इकोनॉमी के लिए हम लोग हैरास्ट होगा ही होगा।
हम्म हम्म।
तो मतलब पॉइंट तो है एक पॉपुलेशन, और लेकिन असर कहाँ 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 नहीं दिखता है।
हम्म।
एक चीज़ ऐसा भी है, अभी अभी देखिए कि कुछ एक स्टडी हम बीच में देखा था कि नेपाल में हाईएस्ट पॉपुलेशन है वुमेन का, मीन्स इनडायरेक्टली ये बोल रहा है कि जेंट्स का पॉपुलेशन कम है। अगर जेंडर में ऐसा डिसबैलेंस होता है तब तो कुछ तो मैरिज रिलेटेड जितना भी रीति रिवाज है उसमें तो कुछ ना कुछ असर होगा ही। कोई जगह ऐसा भी है जहाँ पे फीमेल का जन्म बहुत कम है, तो उसमें तो मेल्स को अपना ऐसा नॉर्मल शादी करने के लिए बहुत क्राइसिस में रहेगा। तब क्या बाहर से लाएगा, बाहर से लाएगा तो कहाँ से लाएगा, तो जेनेटिकल क्या नेक्स्ट ऑफस्प्रिंग में क्या लाना चाहेंगे वो, मतलब सो मेनी क्वेश्चन इनवाइट करता है।
हम्म हम्म
या तो इसका एक मोर एक टर्निंग ऐसा भी होता है कि वो क्राइम्स में इनडायरेक्टली इन्फ्लुएंस करता है।
जी जी।
कैसे कि अगर फीमेल्स कम है तो जेंट्स में तो ये कमी महसूस हमेशा होते रहेगा, तो इनडायरेक्टली ये सब क्राइम्स में भी धकेल देते हैं, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली इसका इन्फ्लुएंस होता है।
हम्म हम्म
और वर्ल्ड पॉपुलेशन जो इंक्रीज हो रहा है वो एवरी ईयर 83 मिलियन के हिसाब से इंक्रीज हो रहा है। तो इंक्रीज तो हो रहा है, लेकिन कहाँ पे हमारा रिसोर्स को मैनेज करने के लिए कैपेसिटी है।
हम्म हम्म
तो ये सब कुल मिला के देखने के साथ साथ हम लोग को पता चलता है कि where actually we are living, कि क्राइसिस जानते बूझते हम लोग मैनेज करने के जगह में हम लोग सक्षम हुआ या नहीं हुआ है।
हम्म
जैसे कि अगर क्लाइमेट में असर आता है पोल्यूशन से, हमारा स्काई में, इंडिया का स्काई में कितना फ्लाइट उड़ता है, लेकिन वर्ल्ड में ऐसा जगह है जहाँ पे मिनट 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 में फ्लाइट चलता है, तो उसका फ्यूल कहाँ जाता है?
हम्म हम्म
क्या वो वाला जो फ्यूल का जो पोल्यूशन हुआ है क्या हमारा यहाँ तक नहीं आता है? कोई तो दरवाज़ा नहीं है ना कि बंद करके रखे, हम इंडिया में नहीं आए बोल के।
जी।
तो हम लोग तो एडुकेटेड होके खुद को कंट्रोल कंट्रोल करते करते इकोनॉमिकली भी पुअर होते जा रहा है, मतलब जितना बेनिफिट होना चाहिए था उतना भी नहीं कर पा रहा है, और ऊपर से दूसरे का भी मतलब हम लोग बिहेवियर का हम जो प्रॉब्लम आ चुका है इकोनॉमिकली तो वो कंट्री आगे जा रहा है ना जिसका फ्लाइट मिनट मिनट में चल रहा है, लेकिन हमारा यहाँ पे तो उसका मतलब ख़राब चीज़ को भुगतना पड़ रहा है।
हम्म हम्म जी।
आगे जितना एयर रिलेटेड डिजीज़ था अभी उससे ज़्यादा हुआ है, और दिल्ली में भी सांस लेना मुश्किल ही है। कौन जाने कितना दिन के बाद में हमारा ईटानगर में भी जिस तरीके से व्हीकल चला हुआ है, तो उसको शायद हम लोग कंट्रोल करना पड़ेगा।
हम्म
कंट्रोल इन द सेंस मतलब या तो कोई बड़ा बस फ्री ऑफ कॉस्ट चलाएं कि प्राइवेट व्हीकल कम हो जाए, कुछ मतलब ऐसा पॉलिसी है अलग कंट्री का, उस हिसाब से हम जस्ट रेफरेंस दे रहे हैं, हम नहीं बोल रहे हैं कि यही करना है बोल के।
हम्म हम्म जी जी। हम्म
या तो ट्रैफिक में ऐसा कुछ रूल रेगुलेशन लगा दे कि ऑड एंड इवन नंबर का गाड़ी को कोई सिस्टम में लाए, हो सकता है ये सब तरीके से कुछ अलग रिलेटेड हम लोग प्रॉब्लम को आप कंट्रोल में लाएं तो थोड़ा क्वालिटी दे पाएंगे।
जी जी।
क्योंकि वर्ल्ड पॉपुलेशन का मतलब सिर्फ दे का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हम पॉपुलेशन कंट्रोल करें, जितना है उसको हम क्वालिटी एयर कम से कम दें, क्वालिटी पानी कम से कम दें, क्वालिटी फूड कम से कम प्रोवाइड कर पाए।
हम्म हम्म
तो इसलिए हम ये दो चार पॉइंट्स को लगा कि ये महत्वपूर्ण पॉइंट है कि नदी में जितना बार बाढ़ आएगा, ज़्यादा आएगा तो इरोशन होते ही रहेगा।
हम्म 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 सर, इस बार के वर्ल्ड पॉपुलेशन डे का स्लोगन्स में से एक be proud and control the crowd, इसका मतलब क्या है और इसका इम्पोर्टेंस क्या है?
हम्म।
जी।
अगर हम लोग स्लोगन देंगे जितना जनता ज़्यादा होगा उस उतना ही बड़ा आवाज़ होगा।
हम्म हम्म <laughs> जी अच्छा।
This was in lighter part.
हम्म हम्म, जी बिल्कुल।
लेकिन बात यह है कि अगर हम क्राउड को कम कर लें, एक दिन में तो होने वाला नहीं है, तो ग्रेजुअली हम ऐसा कोई मेथड अप्लाई करें कि जो रेट में हमारा पॉपुलेशन बढ़ रहा था, टोटल फर्टिलिटी रेट का इनडायरेक्टली हम रेफर कर रहे हैं यहाँ पे, तो उस रेट में हम लोग अगर लगाम लगाएंगे तो वो क्राउड ऑटोमेटिकली कुछ साल का बाद में क्रम कम हो जाएंगे। और वो क्राउड कम होगा तो हम लोग का ज़्यादा खुशी होने का बात इसलिए होगा कि जो भी हमारा पास में एक साथ जी रहा है उनके लिए भी हम रोटी, कपड़ा, मकान, सारे चीज़ को हम लोग क्वालिटी से प्रोवाइड कर पा रहा है। तो इसमें क्वालिटी वाला बात हो जाता है, तो जिसमें हम लोग हैप्पी हो सकते हैं, एजुकेशन अच्छा दे पाएंगे, पढ़ाई अच्छा होगा, इनकम अच्छा होगा, हेल्थ अच्छा होगा, इस तरीके से हम लोग प्लान कर सकते हैं आगे के लिए।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
इसलिए बोला है कि क्राउड को कंट्रोल करके हम हैप्पी हो जाएं।
अच्छा अ, सर, वर्ल्ड पॉपुलेशन डे है, पर मैं भारत के कॉन्टेक्स्ट में आपसे आपका व्यू जानना चाहूँगी कि आगे क्या है फ्यूचर इंडिया का as a large populated country.
हम्म, ऐसा है, जो पॉपुलेशन का डेंसिटी अभी हम लोग कंसिडर करेंगे, डेंसिटी वर्ड का मीनिंग ऐसा होता है कि पार स्क्वायर किलोमीटर में ना, पॉपुलेशन डेंसिटी में हम लोग ऐसे देखते हैं पार स्क्वायर किलोमीटर में कितना हैबिटेंट है। तो ये जान के आपको बहुत अच्छा लगेगा कि अरुणाचल में लोएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है। लास्ट वाला जो सर्वे हुआ था, मतलब इंडिया का बात कर रहे हैं, विद इन इंडिया सबसे लो पॉपुलेशन डेंसिटी है अरुणाचल में, वो है 17 इनहेबिटेंट पार स्क्वायर किलोमीटर।
हम्म हम्म। हम्म
ये तो मतलब एक मैथमेटिकल डिजाइन से हम लोग बोल रहा है, लेकिन कोई अरुणाचल में ऐसा भी जगह मिलेगा जहाँ पे पॉपुलेशन है ही नहीं और जहाँ पे अर्बनाइज्ड होने जा रहा है उसमें बहुत ज़्यादा है। तो ये एवरेज का एक पिक्चर है। At the same time Bengal में आप हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी देखेंगे जो वेस्ट बंगाल है। अब ये दोनों एक्सट्रीम सिचुएशन है पॉपुलेशन का, तो कहाँ में रिसोर्स का कैसे क्राइसिस है और कहाँ में हमारा पास रिसोर्स का अवेलेबिलिटी है, इस दोनों का बीच में ही हमको सॉल्यूशन दिखता है।
हम्म हम्म।
जो आपने पूछा कि इंडिया का फ्यूचर हम कैसे देखना चाहिए, क्या देखता हूँ, ये दोनों से हमको लेटेस्ट सीख क्या क्या मिलता है।
जी बिल्कुल, जी जी। हम्म
इसका बीच में भी जो अच्छा वाला स्टेट है जिसका वेलनेस अच्छा है वो क्या तरीके से चल रहा है, क्योंकि कोई एक पर्टिकुलर मतलब स्टेट का नाम लेना तो मुश्किल है, क्योंकि अपना अपना प्रॉब्लम कहीं ना कहीं तो है ही है। किसी एक को डायरेक्ट अच्छा बोलना भी ये थोड़ा इतना आसान बात नहीं है। तो लेकिन ये पॉपुलेशन डेंसिटी का हिसाब से अगर हम जो देखें कि वेस्ट बंगाल कैसा है और अरुणाचल कैसा है, तो कैसे हम लोग शांति से इसको प्लान कर सकते हैं, उस हिसाब से हम देखते हैं कि एवरेज एक अच्छा वाला स्वस्थ भारत हम प्लान कर सकते हैं आगे का समय के लिए, जिसमें सही तरीके से जीने के लिए किसी का भी हम लोग हक छीनना नहीं होगा, अपना हक अपने आप मिलते रहेंगे।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
कहीं पे भी कोई खींचातानी नहीं रहेगा, क्राइम्स का कोई सवाल ही नहीं होगा। इस तरीके से हम एक अच्छा वाला जो शिक्षित विकसित अरुणाचल जैसा हो वैसे ही हमारा भारत भी हो, यही हम तो आगे देखते हैं।
हम्म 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 कैसे अचीव करें सर?
ये पॉसिबल भी है। एक तो ये है, अगर हम इकोनॉमिकली वायबल रहना है तो एजुकेशन फ़ील्ड में भी काफ़ी सारे, मतलब हर एक फ़ील्ड में परिवर्तन हुआ है।
हम्म
एजुकेशन फ़ील्ड में भी ऐसा परिवर्तन आजकल परिलक्षित हो रहा है कि जो जनरल ग्रेजुएशन या हायर एजुकेशन के लिए जाता है, उन लोगों ने मोस्टली टेक्निकल लाइन को प्रिफर करना शुरू किया है कि मेरा जनसंख्या जितना भी हो उतना ही आदमी हमारा पास में जो अवेलेबल काम का वर्ल्ड बन के आया हुआ है, मतलब जहाँ जहाँ वर्क सेक्टर है वहाँ के लिए हम लोग सुइटेबल बन के जाएँ।
हम्म हम्म
इनडायरेक्टली क्या बोलना चाह रहा है कि आगे के समय में हमारा एजुकेशन सिस्टम भी ऐसा ही बनाए कि कौन बच्चे को छोटे उम्र में ही देख के आइडेंटिफाई ऑलमोस्ट 95 परसेंट तक की हम लोग इसको आइडेंटिफाई कर सके कि ये रिसोर्स को हम कौन सा वाला फ़ील्ड तक की डेवलप करने के लिए अच्छा रहेगा कि उससे बेस्ट क्वालिटी मिलेगा।
हम्म हम्म
ये है कि हमारा जनसंख्या भी है, इनकम भी है और क्वालिटी का साथ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो रहा है। साथ में ये जो प्लानर लोग हैं, जितना भी एसेड लोग हैं, उन लोगों को कभी भी हम बर्डन हिसाब से नहीं देखते हैं। क्यों नहीं देखता है? उन लोग अगर नहीं रहता था तो हम लोग कहाँ से आते थे? और आज हम अच्छा हो बुरा हो जो भी सिचुएशन में है, credit goes to them only, more or less.
हम्म
किस लिए? वो कम से कम क्या चीज़ का साथ लड़ाई करने का बाद यहाँ तक कि हमको ला पाए है वो ही जानते हैं।
हम्म
जो हम लड़ाई किया ही नहीं, ऊपर से देख के हम क्या कमेंट करें। तो इसलिए हम लोग उन जनरेशन का आभारी भी हूँ और साथ में जो आने वाला नेक्स्ट जनरेशन है, ये जनरेशन को हम प्लान कर सके, इस तरीके से ही एक स्ट्रेटेजी हमको दिखाई देते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है।
हम्म
और लेकिन सिर्फ अर्निंग का बात अगर इसमें पॉइंट आता है तो एक है कि जो खूब कम पॉपुलेशन में रहने वाला जो कंट्रीज़ है वो सब जगह में ही हमारा पॉपुलेशन का एडुकेटेड बाल बच्चे वहाँ पे जाके काम करते हैं, तो उसका पॉपुलेशन उसका साथ में रहते हुए एक बैलेंस भी आएगा, रिसोर्स का भी वहाँ पे भी कमी नहीं है, साथों साथ वहाँ पे जो इनकम होगा वो इनकम हमारा यहाँ पे भी ट्रांसफ़र हो सकता है।
हम्म
तो ये एक मतलब जहाँ पे भीड़ भाड़ है वहाँ से हटा के अलग जहाँ पे कम भीड़ भाड़ है ऐसा वाला जगह में जाके भी हम कुछ कर सकते हैं।
हम्म
इस तरीके से कुछ हद तक की एक टेम्पोररी सॉल्यूशन है, लेकिन खुद का जगह में खुद को प्लान करना ही ज़्यादा सस्टेनेबल है।
हम्म
उस हिसाब से that will be the most long term solution.
अच्छा। Ji डॉक्टर पीजे शर्मा जी, हम अपने कार्यक्रम के आखिरी पड़ाव में पहुँच चुके हैं, आखिरी समय में पहुँच चुके हैं। तो आखिर में आप इस वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 2024 में आम जनसंख्या को क्या मैसेज देना चाहेंगे जिसमें हम आप भी शामिल हैं?
आम जनसंख्या को कम से कम हमारा गांव-गांव में अवेलेबल जो आशा दीदी लोग हैं उन लोगों का साथ में तालमेल रहे, क्योंकि मैं हेल्थ डिपार्टमेंट से बात कर रहा हूँ, तो इसलिए हमारा बहुत प्यारे जो सबसे अच्छा वाला करी है वो हमारा आशा दीदी लोग है जो हमारा ग्रास रूट में अवेलेबल है।
हम्म, जी।
तो उनका साथ में हमेशा तालमेल में रहने से ये बहुत आसान रहेगा कि हमारा जो भी पॉपुलेशन है उसका अच्छा वाला स्वास्थ्य कम से कम अवेलेबल हम लोग ऑप्टिमाइज लेवल तक की कर सकेंगे। उनका जो नीड रहेंगे वो भी हमको बहुत जल्दी से एडवांस इंफॉर्मेशन मिलेंगे और उसको हम सॉल्यूशन के लिए प्लान भी कर सकेंगे। तो ये है अपना वाला क्षेत्र से रिलेटेड एक मैसेज।
जी।
लेकिन साथ में अलर्ट रहना ये है कि हर एक डिपार्टमेंट का जो भी ग्रास रूट वर्कर लोग नीचे में है उन लोगों का साथ में भी थोड़ा कोऑर्डिनेशन में रहना अच्छा होगा कि आपका मैसेज प्लानर तक किया है और प्लानर भी ये प्लान कर सके कि आपका आने वाला भविष्य में जो रिक्वायरमेंट है उसमें हम कुछ काम कर सके। तो ये बैलेंस को रखने के लिए जो हमारा आम जनता है वो हमेशा कुछ अच्छा नेटवर्क में, पॉजिटिव थिंकिंग में आगे हम लोग को भी दिशा दर्शन करे कि हम लोग उन लोगों के लिए कुछ ना कुछ एक बिंदु काम अच्छा से कर सकें।
बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर पीजे शर्मा जी।
आपको भी मैडम।
जी, हमारे आकाशवाणी के स्टूडियो में आज आकर इस वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के विषय पर शामिल होने के लिए, बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी के साथ ही आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। अब मुझे केन्युम आंगो को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।